तर्विद्नान भवन मदू नरंद्रमोदी बोलता है पाहुयाद ते होते थे यहां तो सुवे सुर्योदे के पहले जाना पड़ता था ठंड हो वर्षा हो मेरे देश की करोडों माता है हर दिन इस मुसिबत से गुजरती थी खुले में सोच के कारण जो गंदगी होती थी उसने हमारे बच्चों के छीवन को भी संकट में डाल रखा था बाल मृत्यू का एक बड़ा कारण ये गंदगी भी थी गंदगी की बज़र से गाउं में शहर के अलग-अलग बस्तियों में बिमारियां फैलना आम बात थी साथियों कोई भी देश ऐसी परिस्तिती में कैसे आगे बढ़ सकता है और इसलिए हमने तय किया कि ये जो जैसा चल रहा है बैसा नहीं चलेगा हमें इसे एक राष्ट्रिय और मानिविय चनोती समझ कर इसके समाधान का अभ्यान चलाया यही से स्वच्छ भारत मिशन का बीज पड़ा ये कारकम, ये मिशन, ये अंदोलन, ये अभ्यान, ये जन जागरन का प्रयास पीडा की कोक से पादाफ हुआ है और जो मिशन पीडा की कोक से पादा होता है वो कभी मरता नहीं है